दिल्ली के jantar mantar पर पहलवानों के धरने का आज 27 दिन पूरा हो गया है, लेकिन अभी तक बीजेपी सांसद brijbhushan singh की गिरफ्तारी नहीं हुई है। पिछले 27 दिनों से सरकार से आस लगाए बैठे पहलवान अब न्याय के लिए मंदिर और गुरुद्वारों का दरवाजा खटखटाने को मजबूर हो गए हैं। और वो मजबूर शायद इसलिए हुए हैं क्योंकि सत्ता की कुर्सी पर बैठे महानुभावों को मात्र 500 मीटर की दूरी पर बैठी देश की बेटियों की गुहार उन तक नहीं पहुंच पा रही है। तभी तो अभी तक इन बेटियों को सहानुभूति के लिए सत्ता पक्ष की ओर से एक भी ट्वीट नहीं आया है। अब जब बात ट्वीट की आई है तो चलिए इस पर बात कर लेते हैं। दरअसल बीजेपी नेत्री babita phogat ने कल देर शाम एक के बाद एक 3 ट्वीट किए, लेकिन उनके इस ट्वीट में भी आपको सहानुभूति कम बल्कि अपनी ही बहनों पर आरोप ज्यादा देखने को मिलेगा, और आरोप वो भी भविष्य में राजनीति के मैदान में उतरने का। तो चलिए हम आपको उनका वो ट्वीट पढ़कर सुनाते हैं, जिसको सुनने के बाद आप खुद ही ये फैसला कीजिएगा कि इसमें कितनी सहानुभूति है और कितना मिलावट। babita ने लिखा है, एक किसान पिता द्वारा सभी विपरीत परिस्थितियों के बावजूद 6 बेटियों को राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय कुश्ती के अखाड़े तक पहुंचाने का सफर और संघर्ष कितना कठिन होता है, इसका मुझे अच्छी तरह से ज्ञात है। इसलिए मैं सभी महिला खिलाड़ियों के संघर्ष के साथ थी, हूं और रहूंगी, और भारतीय न्याय व्यवस्था में विश्वास होने के नाते न्यायिक तौर पर उनके लिए हमेशा लड़ती रहूंगी। जो मुझ पर राजनीतिक आरोप लगा रही हैं उन्हें बताना चाहूंगी कि मुझे गर्व है कि मैं एक राष्ट्रवादी विचारधारा बीजेपी से जुड़ी हूं और जुड़ी रहूंगी। परंतु मुझे लगता है कि आप जरूर jantar mantar से अपनी राजनीतिक करियर की तलाश कर रही हैं, जहां पे आपने खिलाड़ियों के मंच को सभी विपक्षी राजनेताओं का अखाड़ा बना दिया है। प्रियंका गांधी वाड्रा का गले लगाना आपके भविष्य की राजनीतिक मंशा की कहानी कह रहा है। babita phogat का ये ट्वीट किस ओर इशारा कर रहा है ये आप भली भांति समझ गए होंगे। लेकिन जहां एक ओर इस धरना प्रदर्शन के शुरुआती दिनों में कमेटी पर यह आरोप लगाना कि कमेटी में उनको छोड़कर बाकी सभी मेंबर एक साथ थी, उन्हें कमेटी की रिपोर्ट ठीक से पढ़ने नहीं दिया गया और उनसे जबरदस्ती उस पर साइन करवाया गया, तो वहीं धरने के 26वें दिन अपनी ही बहनों पर भविष्य की राजनीति करने का ये बड़ा आरोप लगाना कहीं ना कहीं babita के इस ट्वीट से तहलका मचना तय है। ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा तक।